Hi guys, welcome back. आज के ट्रेडिंग सेशन में जितने भी IT sector के स्टॉक थे उन सब में एक अच्छी खासी तेज़ी देखने को मिली। अब मेरे पास काफ़ी क्वेरी आई थी कि मनीष भाई क्या अब IT sector यहाँ से बड़ी रैली को तैयार हैं, क्या यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है बाई करने का? तो आज के इस वीडियो में हम टेक्निकल एनालिसिस करेंगे जितने भी निफ्टी के IT stock हैं और ये जानने की कोशिश करेंगे कि यहाँ पे क्या बाइंग अपॉर्चुनिटी बनती है। लेकिन मेरे इस वीडियो का मतलब आपको कोई रिकमेंडेशन देना नहीं है, मेरा पर्पस आपको टेक्निकल एनालिसिस सिखाना है ताकि आप खुद से स्टॉक को सही जगह पर बाई कर सको, सही जगह पर सेल कर सको। ये सिर्फ एक लर्निंग वीडियो है। सबसे पहले बात करते हैं विप्रो का। ध्यान से देखना, जो चार्ट पैटर्न होते हैं ना वो बातें करते हैं, वो आपको सारी चीज़ें बताते हैं कि अगर आपको बाई करना है तो यहाँ पे बाई करो, सेल करना है तो यहाँ पे सेल करो, लेकिन कंडीशन ये है कि आपको चार्ट पैटर्न पर एक्सपर्टाइज होना चाहिए। ये एक अप ट्रेंड था, बहुत बड़ा अप ट्रेंड था, वहाँ ऊपर जाकर डबल टॉप बना। डबल टॉप मीन्स अब यहाँ पे गिरावट आनी तय है। और अगर आप ये देखो यहाँ पे ये बना था डबल टॉप, ये फर्स्ट टॉप, सेकंड टॉप, ये जो बेस था इसको ब्रेकआउट हुआ, सॉरी ब्रेकडाउन हुआ और स्टॉक नीचे आना शुरू हुआ। अब अप ट्रेंड के बाद जो दूसरा ट्रेंड होता है वो होता है डाउन ट्रेंड। तो अगर आप देखो तो स्टॉक लगातार नीचे आ रहा है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि जो ये डाउन ट्रेंड है वो ख़त्म हो गया, अब स्टॉक अब नीचे नहीं जाएगा? तो इसको आइडेंटिफाई करने का जो तरीका है उसको बोलते हैं फॉलिंग वेज। काफ़ी इफ़ेक्टिव चार्ट पैटर्न है जो आपको बॉटम को आइडेंटिफाई करने में काफ़ी हेल्प करता है। इसको ड्रॉ करने का तरीका ये है कि आपको लेने हैं दो मेजर रेसिस्टेंस और उनको लेकर एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करना है। अगर ये जो रेसिस्टेंस लाइन है दो या दो से ज़्यादा अगर मिलते हैं तो एक्यूरेसी हाई हो जाती है। तो ध्यान से देखना, मैं एक ये दो और ये ये तीन, इन तीनों को लेकर मैं एक ट्रेंड लाइन को ड्रॉ करता हूँ। अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे कितने हमें पॉइंट मिल गए हैं, एक दो तीन, लगभग तीन पॉइंट हमारे पास हैं। ओके, अब हमें ये देखना होता है कि ट्रेंड लाइन को प्राइस ने जिस जगह पर ब्रेकआउट किया है वहाँ पे एक अच्छा खासा कैंडल बनना चाहिए। तो आप देखो यहाँ पे एक अच्छा खासा कैंडल बना ये, तो यहाँ पे ये इस बात का कंफर्मेशन था कि अब ये जो डाउन ट्रेंड है ना वो ख़त्म हो गया है, अब प्राइस और फर्दर नीचे नहीं जाएगा। हालांकि उसके बाद से स्टॉक नीचे तो आया लेकिन वापस से यहाँ पे बाउंस बैक हुआ। उसके बाद ये जो डाउन ट्रेंड खत्म हो गया, उसके बाद ये जो था पूरा का पूरा जो स्टॉक है रेंज में आ गया। अब देखो यहाँ पे ये स्टॉक एक रेंज में ट्रेड करने लगा और अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे मल्टीपल चार्ट पैटर्न्स बनने लगे।
तो हमें यहाँ पे दो चीज़ों से कंफर्मेशन मिल गया। पहला तो फॉलिंग वेज ने कंफर्म कर दिया कि डाउन ट्रेंड खत्म हो गया, उसके बाद विप्रो एक रेंज में ट्रेड करने लगा और यहाँ पे मल्टीपल चार्ट पैटर्न वो कैसे बन रहे हैं उसको आप देख लो। ये है यहाँ पे इसको क्या बोलोगे, इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर भी बोल सकते हो, कप विथ हैंडल भी बोल सकते हो। ये यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, लेकिन ये ब्रेकआउट फेल हो गया, अगेन स्टॉक नीचे आया और अगेन ये दूसरी बार ब्रेकआउट। तो इसका मतलब ये है कि डाउन ट्रेंड खत्म हो गया है और जो ये कंसोलिडेशन का पीरियड था ये भी ख़त्म हो गया है। तो अब यहाँ पे जो अगला स्टेप होता है चार्ट पर, जो चार्ट का अगला बिहेवियर होता है डाउन ट्रेंड कंसोलिडेशन, उसके बाद होता है अप ट्रेंड। क्योंकि अच्छी कंपनियाँ हैं वो ज़्यादा देर तक नीचे नहीं रह सकती। फंडामेंटल को मैं चेक नहीं करूँगा क्योंकि जो आईटी के जितने सारे स्टॉक थे सब के सब अच्छे रिजल्ट पोस्ट कर रहे हैं। आप खुद से जाकर इनके फंडामेंटल को देखना। तो अब यहाँ पे एक डिफरेंट चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन हो रहा है। अगर आप मेरे वीडियोस को फॉलो करते हैं तो अब मैं एक चार्ट पैटर्न की बात करता हूँ जिसको बोलता हूँ राउंडिंग बॉटम। तो बड़े टाइम फ्रेम में यहाँ पे ये पूरा का पूरा राउंडिंग बॉटम बन रहा है। राउंडिंग बॉटम मतलब स्टॉक को नीचे लाओ, नीचे लाओ, एक रेंज में रखकर एक्युमुलेट करो और वापस से उसमें अप ट्रेंड लाओ। तो करंट मार्केट प्राइस से अगर इस राउंडिंग बॉटम के बेस पे अगर टारगेट की बात करें ना, तो यहाँ से सिर्फ ये राउंडिंग बॉटम का जो टारगेट है ना 68% है। और अगर पूरे टारगेट की बात कर लेना, जो इसका डेप्थ है, आ, आ, ये राउंडिंग बॉटम का जो फाइनल टारगेट होता है ये पूरा डेप्थ होता है। और अगर इसके टारगेट की बात करें यहाँ तक तो ये कितना है, तो सिंपली इसको यहाँ से लेना है और 137% का है। सवाल आएगा कि मनीष भाई कितना टाइम लगेगा। देखो अब मैं हमेशा बोलता हूँ कि जब भी राउंडिंग बॉटम अपने फाइनल स्टेज में होता है, फाइनल स्टेज मतलब क्या कि जहाँ पे एकुमुलेशन का काम पूरा हो चुका है, नीचे लाया गया स्टॉक को गिराया गया, उसके बाद से एकुमुलेट किया गया, और जब एकुमुलेशन पूरा हो जाता है तो भाई जो लोगों ने, जिन लोगों ने इसको यहाँ से नीचे लाया है ना, उनको भी पैसे बनाने हैं, वो भी पैसे बनाने के लिए हैं। तो उनका पैसा कब बनेगा, जब स्टॉक ऊपर जाएगा। तो उसके बाद जब ये फाइनल स्टेज में होगा तो बड़े-बड़े कैंडल्स बनेंगे। जैसे आप देखो आज ये जो जर्नी है ना बड़े कैंडल्स बनने की शुरू हो गई है। तो यहाँ से एक रैली आएगी और स्टॉक सीधे वहीं पे आएगा जहाँ से ये नीचे आया था। तो मुझे नहीं लगता कि ये जो जर्नी है ना 66% की, इसको आने में आ, एक से डेढ़ साल लगेंगे। क्यों एक से डेढ़ साल क्यों लगेंगे? क्योंकि यहाँ से ये कब बनना शुरू हुआ था, अक्टूबर 21 से, और अभी कितना है, दो साल से ज़्यादा समय हो गया है। और यहाँ पे 60 टू 70 परसेंट की जो जर्नी है ना, ये देखो 60 टू 70 परसेंट मतलब क्या, ये जो मैंने इमेजिनरी इमेजिनरी लाइन जो खींचा है ना, मैं इसकी बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैक्सिमम जर्नी इसने कवर कर लिया है। तो वन एंड हाफ ईयर भी अगर लग जाते हैं ना तो सिक्सटी सिक्स परसेंट एक अच्छा खासा गेन है, वो भी लार्ज कैप में, अच्छे स्टॉक में, बड़े स्टॉक में। सेम इन्फोसिस की अगर हम बात करें तो वहाँ पे भी सेम तरीके का चार्ट पैटर्न बन रहा है जिस तरीके से विप्रो में बना था। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखोगे ना तो ये जो जर्नी है वो लगभग कंप्लीट हो चुकी है, थोड़ा सा जर्नी बचा है और यहाँ से अगर टारगेट की बात करें ना तो ये कितना अपसाइड है, ये है लगभग ट्वेंटी टू परसेंट अपसाइड है, जो मुझे नहीं लगता कि ये दो से तीन महीने लगेंगे वापस से इसको, ये जो राउंडिंग बॉटम बन रहा है ना पूरा कंप्लीट होने में। और अगर अगेन इसके पूरे टारगेट की बात करें ना तो ये इसका टारगेट निकल कर कितना आ रहा है, तो ये आ रहा है लगभग करंट मार्केट प्राइस से कितना है। तो अगर मैं इस पूरे डेप्थ को लूँ और यहाँ पे रखूँ तो यहाँ से सिक्सटी सिक्स, सिक्सटी सेवन परसेंट का एक बेहतरीन गेन दिखाई दे रहा है। टीसीएस की बात करें तो ये जो स्टॉक है ऑलरेडी लगभग अपने जो इसका राउंडिंग बॉटम है वो कंप्लीट होने वाला है। स्टॉक नीचे आया था, इसको एक रेंज में रखकर एक्युमुलेट किया गया और वापस से ये जो अपना इसका रेसिस्टेंस था ये फोर थाउजेंड का वहाँ पे पहुँचने की कोशिश कर रहा है और यहाँ से सिर्फ फाइव परसेंट बचा है। लेकिन अगर इसके राउंडिंग बॉटम के जो इसका टारगेट है अगर इसकी बात करें तो यहाँ से स्टॉक को कितना ऊपर जाना है, तो मैंने इसको पूरा इसको देखता इसको रखा और यहाँ से अगर देखें तो ये लगभग थर्टी फाइव परसेंट का एक बेहतरीन गेन है। एच सी एल टेक्नोलॉजी की बात करें तो यहाँ पे भी सेम तरीके का चार्ट पैटर्न बना था जैसे विप्रो में बना था। यहाँ पे ये पूरा का पूरा राउंडिंग बॉटम था, स्टॉक नीचे आया, वापस से स्टॉक वहीं पे पहुंचा और आज के दिन यहाँ पे एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट हुआ है। तो इसका जो टारगेट इस राउंडिंग बॉटम के राउंडिंग बॉटम का जो टारगेट है वो कितना है, तो पूरा डेप्थ यहाँ पे रखना है और इसको रखना है यहाँ पे अट्ठारह सौ का टारगेट निकल के आ रहा है। और करंट मार्केट प्राइस से आ, कितना ऊपर है अगर इसकी बात करें तो ये करंट मार्केट प्राइस से यहाँ से अगर इसको लेते हैं तो ये ट्वेंटी टू परसेंट अपसाइड है। और जिस तरीके से यहाँ पे ये कैंडल बन रहे हैं मुझे नहीं लगता कि टू टू थ्री मंथ लगेंगे ये जो टारगेट है इसको अचीव होने में। अगला स्टॉक है टेक महिंद्रा। अगर आप देखोगे तो यहाँ पे भी सारे जितने भी आईटी के स्टॉक है ना सब में सेम तरीके का चार्ट पैटर्न बना है। स्टॉक को नीचे लाया गया, उसके बाद से यहाँ पे नीचे लाया गया, ये देखो नीचे आया, एक्युमुलेट किया गया और वापस से राउंडिंग बॉटम की जर्नी शुरू हुई और अब फिर से यहाँ यहीं पे जा रहा है जहाँ से स्टॉक नीचे आया था। अगर इसके टारगेट की बात करें तो ये पूरा डेप्थ लेना है, इसको ऊपर रखना है और करंट मार्केट प्राइस से ये कितना अपसाइड है तो ये 59% अपसाइड है। तो सारे के सारे IT stock same कहानी बता रहे हैं जैसा कुछ समय पहले पीएसयू बैंक्स में हुआ था। आ, मैंने इन आ, जो आईटी के स्टॉक है ना उनके ऊपर काफ़ी पहले वीडियो बनाया था, क्योंकि आ, मैं हमेशा चार्ट पैटर्न के बेस पे बॉटम में बाई करना पसंद करता हूँ, बॉटम को आइडेंटिफाई करता हूँ, इसके लिए टेक्निकल टूल्स हैं उनका यूज़ करता हूँ और उनको बाई करके फोल्ड करता हूँ और जहाँ पे मेरा टेक्निकल टारगेट अचीव हो जाता है वहाँ पे मैं एग्जिट कर लेता हूँ। तो इन सारे स्टॉक के ऊपर मैंने पहले वीडियो बनाया था, आप जाकर देख, देखना, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो इस तरीके से हाँ, एक चीज़ और मैं बोलूँगा कि एक सवाल और भी आ सकता है कि मनीष भाई टेक्निकल टारगेट अचीव क्यों होगा। देखो टेक्निकल टारगेट इसलिए अचीव होगा क्योंकि फंडामेंटल के द्वारा जस्टिफाइड है।
ये जो रैली थी ना, इस तरीके की जो रैली आई थी, यहाँ पे जब भी प्राइस ओवर वैल्यूड हो जाता है, यानी अर्निंग और प्राइस मैच नहीं करते तो करेक्शन आता है। लेकिन जब स्टॉक नीचे आता है तो यहाँ पे फंडामेंटल पहले के कंपेयर में स्ट्रॉन्ग हो जाता है, यानी अर्निंग पहले से ज़्यादा है, स्टॉक नीचे है तो यहाँ पे स्टॉक सस्ता हो जाता है, तो यहाँ पे बाइंग होती है और अगेन स्टॉक ऊपर जाता है। तो इसलिए यहाँ पे फंडामेंटल अगर आप चेक करोगे ना तो सबका काफ़ी इंप्रूव हुआ है। तो इस तरीके से हमें चीज़ों को समझ कर अच्छे स्टॉक को सस्ते में बाई करना है, टेक्निकल का यूज़ करना है, होल्ड करना है और अगेन टेक्निकल का यूज़ करके सेल करके आसानी से पैसे बना सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि यूट्यूब मुझे प्रमोट करे, मैक्सिमम लोगों तक मेरी बातें पहुंचे। आपके सपोर्ट की काफ़ी ज़रूरत है। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye.